हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Shabnam's lifestyle. सर्दियों का सीज़न ख़त्म होने वाला है तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ मटर पुलाव की तो रेसिपी मैं ज़रूर शेयर करूँ। तो सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स को देख लेते हैं। आप चाहे तो मटर और भी ले सकते हैं और अपने हिसाब से हम कम ज़्यादा तो क्वांटिटी कर सकते हैं। और मटर पुलाव सर्दियों के सीज़न में ही अक्सर बनाया जाता है क्योंकि बहुत फ्रेश मटर मिलते हैं और उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। यहाँ पर मैंने कोलम राइस लिया हुआ है जो कि मेरे गांव से आया है और गांव से इस सीज़न में जो फ्रेश राइस आते हैं उसका टेस्ट वही जान पाएगा जिन्होंने उस गांव के फ्रेश राइस को खाया हुआ है। तो देखते हैं मैं कैसे बनाती हूँ इसे। मेरे बच्चों को मटर तो बिल्कुल भी नहीं पसंद है, लेकिन जब मैं इस तरीके से मटर पुलाव बनाती हूँ तो वो लोग बड़े शौक़ से खा लेते हैं। ये बहुत ही आसानी से, बहुत ही इजी रेसिपी है, आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सारे मसालों को हम अच्छी तरीके से भून लेंगे। जब हमारे मसाले सारे अच्छी तरीके से भुन जाएंगे तब हम उसमें मटर और बटाटा डालेंगे। जब बटाटा हमारा थोड़ा सा कच्चा रहे तब हम उसमें पानी ऐड करेंगे। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया ही है कि राइस मेरे गांव से आया हुआ है, जो बहुत ही फ्रेश राइस है, तो उसमें पानी भी कम लगता है। अगर हम थोड़ा भी ज़्यादा पानी डालते हैं तो वो गीला बन जाता है। तो मैंने पानी अपने हिसाब से डाला है, आप अपने हिसाब से डालिएगा, जैसा कि आपका राइस को ज़रूरत हो उस हिसाब से। राइस को हम अच्छी तरीके से पका लेंगे, पानी पूरी तरीके से सूख जाए तब हम उसे थोड़ी देर दम पे भी रख देंगे। उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे। माशाल्लाह से हमारा पुलाव तैयार है। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। तो like, share, comment and subscribe करना मत भूलिएगा।